मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र जैसे राज्यों की कुछ मंडियों में गेहूँ की अगैती नई फसल की कटाई तैयारी के साथ आवक शुरू हो गई है, जबकि इसका भाव सरकार द्वारा निर्धारित न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP यानी बाईस सौ पिछहत्तर रुपये प्रति क्विंटल के आसपास चल रहा है। मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी मंडियों में से एक सीहोर में चालू सप्ताह के शुरू में ही करीब 12,000 क्विंटल गेहूँ पहुँचा और इसका दाम 2250 से 2400 रुपये प्रति क्विंटल के बीच दर्ज किया गया। व्यापार जानकारों का कहना है कि मध्य मार्च से गेहूँ की सप्लाई की रफ्तार बढ़ने लगेगी और कारोबार भी जोर पकड़ने लगेगा। दरअसल केंद्र सरकार द्वारा गुजरात और महाराष्ट्र में गेहूँ की खरीद प्रक्रिया अगले सप्ताह से शुरू किए जाने की संभावना है, जबकि मध्य प्रदेश में 22 मार्च से प्रांतीय एजेंसियाँ किसानों से न्यूनतम समर्थन मूल्य पर गेहूँ की खरीद शुरू करेंगी। देश के सबसे प्रमुख उत्पादक राज्य उत्तर प्रदेश में 1 मार्च से तो राजस्थान में 10 मार्च से तो वहीं बिहार में 15 मार्च से गेहूँ की सरकारी खरीद शुरू होने की घोषणा की गई थी। आधिकारिक जानकारी के अनुसार अगले सप्ताह तक सरकारी एजेंसियों द्वारा गेहूँ खरीद के बारे में रिपोर्ट दी जा सकती है। पंजाब हरियाणा में केंद्रीय पुल के लिए गेहूँ की खरीद 1 अप्रैल से औपचारिक तौर पर शुरू होगी। इस बार गेहूँ की खरीद पर सबका ध्यान केंद्रित है, क्योंकि चालू महीने के शुरू में ही भारतीय खाद्य निगम के पास इसका स्टॉक घटकर महज 100 लाख टन के करीब रह गया है, जो कि साल 2016 के बाद का सबसे निचला स्तर है। वहीं ओएमएसएस के तहत चौरानवे लाख टन की रिकॉर्ड बिक्री होने के कारण केंद्रीय पुल में गेहूँ का स्टॉक घट गया है। सरकार ने फिलहाल 300 से 320 लाख टन गेहूँ खरीदने का लक्ष्य रखा है। Bureau report, market times TV.